दिल्ली में कथित भ्रष्टाचार का एक नया मामला सामने आया है, जिसमें दिल्ली सरकार के पूर्व मंत्री Satyendar Jain पर आरोप है कि उन्होंने घूस ली। वहीं भारत सरकार के रक्षा मंत्रालय के तहत आने वाली कंपनी Bharat Electronics Limited पर आरोप है कि उन्होंने घूस दी। दिल्ली के उपराज्यपाल विनय कुमार सक्सेना ने दिल्ली के विजिलेंस विभाग के उस प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है, जिसमें दिल्ली सरकार के पूर्व मंत्री Satyendar Jain के खिलाफ प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट के तहत जांच की सिफारिश की गई थी। उपराज्यपाल ने इसे मंजूरी देकर अब केंद्रीय गृह मंत्रालय के पास भेज दिया है। केंद्रीय गृह मंत्रालय इसमें फैसला करके जांच को आगे मंजूरी देनी है नहीं देनी है, इस पर फैसला करेगा। आ, मामला क्या है, मामला समझिए। दिल्ली के अंदर एक लाख चालीस हज़ार सीसीटीवी कैमरा लगाने का प्रोजेक्ट था। ये पाँच सौ इकहत्तर करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट था। आ, आरोप ये है कि आ, ये जो एक लाख चालीस हज़ार सीसीटीवी कैमरे लगने थे दिल्ली की सत्तर विधानसभाओं में, यानी कि पूरी दिल्ली के अंदर ही लगने थे, इनके इस प्रोजेक्ट में डिले हुआ, जिसकी वजह से भारत इलेक्ट्रॉनिक्स कंपनी के ऊपर सोलह करोड़ रुपए की पेनल्टी लगी और मंत्री Satyendar Jain ने ये जो पेनल्टी है Bharat Electronics Limited पर जो पेनल्टी लगी कि इन्होंने काम में देरी की है, इसको माफ़ करने के बदले में सात करोड़ रुपए की घूस ली है। Satyendar Jain आप जानते ही हैं, दिल्ली सरकार के पूर्व मंत्री हैं। फिलहाल इस समय मनी लॉन्ड्रिंग के एक आरोप में दिल्ली की तिहाड़ जेल में बंद हैं, जबकि Bharat Electronics Limited जो है ये भारत सरकार की नवरत्न पीएसयू कंपनी है। बहुत बड़ी कंपनी, हज़ारों करोड़ की कंपनी है ये। रक्षा मंत्रालय के तहत ये काम करती है। ईवीएम भी यही कंपनी बनाती है। तो इसके ऊपर आरोप है कि इसने काम में जो डिले किया उसकी वजह से इसके ऊपर 16 करोड़ रुपए की पेनल्टी लग गई और उसको माफ़ करवाने के लिए इस कंपनी या इसके अधिकारियों ने मंत्री Satyendar Jain को सात करोड़ रुपए की घूस दी है। हालांकि थोड़ा मामला ये अजीब लग सकता है कि एक आ, सरकारी कंपनी जो है वो एक एक सरकार के मंत्री को इसलिए घूस दे रही है ताकि जो पेनल्टी है, जो डिले हुआ है उसकी वजह से जो पेनल्टी है वो माफ़ हो जाए या वो मामला जो है सेटल हो जाए। लेकिन आने वाले समय में देखेंगे हम कि किस तरह से ये मामला जो है इसकी जांच होती है। मांग की गई है कि एसीबी एंटी करप्शन ब्रांच से इस मामले की जांच करवाई जाए। आम आदमी पार्टी का पक्ष भी सामने आया। आम आदमी पार्टी की वरिष्ठ नेता और दिल्ली सरकार के मंत्री आतिशी का कहना है कि ये, ये एक और फर्जी मामला है। दिल्ली सरकार को बीजेपी ठप करना चाहती है, इसलिए एक के बाद एक कई मुकदमे जो हैं उनके नेताओं पर लगाए गए हैं और ये एक और फर्जी मामला है। तो आने वाले समय में देखेंगे कि किस तरह से इस मामले के अंदर जांच होगी, जिसमें भारत सरकार की एक कंपनी पर यह आरोप है कि उसने घूस दी है दिल्ली सरकार के एक मंत्री को, केवल इसलिए ताकि वो जो पेनल्टी उस पर लगी थी कि उसने काम में देरी की है वो माफ़ करवाई जा सके। 16 करोड़ रुपए की पेनल्टी माफ़ करवाने के लिए 7 करोड़ रुपए की घूस देने का आरोप है। Sharad Sharma, NDTV India.